Hey everyone, welcome back to my channel. आज आपके लिए एक बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी लेके आई हूँ, पान के लड्डू। तो चलिए इसके लिए इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। इसके लिए मैंने सबसे पहले कुछ ये कटे हुए आलमंड्स लिए हैं। अगर आपके पास और बहुत सारे भी ड्राई फ्रूट हो तो आप मिक्स करके भी ले सकते हैं।
मम्मा आपको पता है कितनी मेहनत
तो ये कुछ मैंने मैंने तो सिर्फ आलमंड्स ही लिए थे। ये गुलकंद लिया है और आलमंड और मतलब नट्स और गुलकंद को मिला के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसकी फीलिंग्स के लिए, क्योंकि फीलिंग बहुत डिलीशियस बनेगी तभी आपको लड्डू का अच्छे से मज़ा आने वाला है।
सही कर रही थी आप तो बिल्कुल।
देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से फीलिंग रेडी कर ली है। इसके बाद मुझे लेने हैं पान के पत्ते।
मम्मा मैं
यहाँ पे देखिए मैंने ये पांच पत्ते लिए थे पान के, अच्छे बड़े बड़े हैं, इनको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया। अब मैं इनको पीसीज में कट कर लिया बारीक बारीक और मैं ब्लेंडर में डाल के इनको ब्लेंड करने वाली हूँ। ब्लेंडर में डालने के बाद मुझे इसमें ऐड करना है अपना milkmaid.
और मैं बनाऊँ
तो मैंने पांच पत्तों के लिए मैंने वन बाई फोर कप जो था वो लिया था यहाँ पे मिल्क milkmaid. अगर आप पत्तों की क्वांटिटी बढ़ाते हैं तो उसी हिसाब से हमें milkmaid की क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी। चाहें तो milkmaid की जगह आप दूध और चीनी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने फ्लेवर के लिए इलायची भी इसमें डाल दी थी और सब चीज़ों को अच्छे से कर दिया था ब्लेंड। ये देखिए इलायची को मैंने कूट के तब डाला था। इसमें फिर से मैंने इसको चला दिया था और अच्छे से ब्लेंड कर लिया था। चाहो तो आप पहले से इलायची मतलब कूट के डाल सकते हैं, मैंने बाद में ऐड किया था। यहाँ पे देखिए मेरा कितना अच्छा स्मूथ सा एक पेस्ट बन के रेडी हो गया था। यहाँ पे मैं ले रही हूँ चार से पाँच ड्रॉप अपना जो फूड कलर होता है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालिए नहीं तो मत डालिए। वैसे पान के पत्तों का खुद का कलर भी काफ़ी अच्छा होता है तो ज़्यादा ज़्यादा डालने की ज़रूरत है नहीं। वैसे मैंने डाला है तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं, वरना तो इसके खुद का भी कलर होता है। अब हम binding के लिए ऐड करेंगे इसमें dessicated coconut. Coconut desiccated मतलब जो बुरादा होता है कोकोनट को, वो डालना है।
मैं डालूँगी।
वो हमें इस हिसाब से डालना है कि हमारी binding हो जाए, इतना थिक सा पेस्ट हमें बना लेना है हमें। मेरे को मतलब इन पांच पत्तों के साथ मैंने वन बाई फोर लिया था, कप हमारा लिया था milkmaid, और उसमें हाफ से ज़्यादा मैंने ले लिया था फिर कोकोनट पाउडर। कोकोनट पाउडर के बाद उसके बाद हमें बोल को हाथ में ऐसे लेते हुए पहले घी थोड़ा सा अपने हाथों में लगा लीजिएगा ग्रीस करने के लिए, और उसके बाद थोड़ा थोड़ा अमाउंट में जो हमने पेस्ट बनाया है पान के पत्तों और dessicated coconut से, उसको अपने हथेली में गोल गोल घुमाते हुए लड्डू की तरह बनाइए।
बन गया। बन गया ये।
फिर उसको ऐसे चपटा करिए अपने दोनों हथेलियों से। ये देखिए यहाँ पे मेरी बेटी बनाने लग रही है मेरे साथ। और फिर आप उसमें जो हमने गुलकंद वाली फीलिंग बनाई थी उसको अच्छे से पैक करते हुए गोल करते हुए लड्डू बना लेना है। गाइस यकीन मानिए ये लड्डू बहुत ही डिलीशियस बने थे। और इसको ऐसे गोल गोल बनाने के बाद हमें एक प्लेट में अपना डेसिकेटेड जो कोकोनट था, कोकोनट का पाउडर जो बुरादा होता है उसको फैला लिया था, क्योंकि हमें इसको ऐसे उसमें ऊपर से घुमाना है अपने लड्डू को ताकि हमें देखने में भी बहुत अच्छा लगे। यहाँ पे देखिए हमने इसको इस तरह से गोल गोल घुमा के फाइनल टच दे दिया है लड्डू को।
गाइस ये वाले जो पान के लड्डू थे मैंने अपने बेटे की स्कूल की एक्टिविटी के लिए ट्राई किए थे पहले, क्योंकि मुझे एक्टिविटी में जाना था। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बने थे, इसलिए मैंने सोचा मैं उसकी एक्टिविटी में यही वाले लड्डू बनाऊँगी। और वहाँ जाके जब मैंने ये लड्डू बनाए थे अपने बेटे के साथ तो सबको, इसकी सारे टीचर्स को बहुत पसंद आए थे। यहाँ पे देखिए मैंने पान के पत्ते में ही इसको सर्व करके कितने अच्छे से वो किया है। इसकी सर्विंग देखिए, रिप्रेजेंटेशन, और इसका रिप्रेजेंटेशन मैंने स्कूल में और अलग तरीके से किया था, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। गाइस ये वाले लड्डू एकदम रिफ्रेशिंग, माउथ वाटरिंग बहुत अच्छे बनते हैं। आप मेरे कहने से एक बार इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। देखिए आप फिर कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को इसका टेस्ट कैसा लगा था। यहाँ पे देखिए मेरी बेटी भी मेरी हेल्प करवा रही है, क्योंकि एक्टिविटी तो उसी की स्कूल की थी, तो मैंने उसको ही बोला था कि मेरे साथ लगो। वैसे उसको कहने की ज़रूरत नहीं होती, मैं कुछ भी नया अगर बना रही हूँ तो अपने आप किचन में आ जाती, मुझे भी हेल्प करनी, मुझे भी बनाना है। तो देखिए यहाँ पे इसका कितने अच्छे से देखने में लग रहे हैं। और जो मैंने स्कूल में इसको किस तरह से रिप्रेजेंट किया था मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। स्कूल में मैंने डेकोरेशन के लिए इसके ऊपर चेरी रख के और उसमें मैंने जो टूथपिक हमारी होती है वो लगा दी थी, तो देखने में उसकी रिप्रेजेंटेशन इतना अच्छा लग रहा था। गाइस यहाँ पे देखिए। Thank you for watching.